हेलो दोस्तों, मैं सौरभ मलिक आप सभी का topic study में स्वागत करता हूं। दोस्तों, now topic study is a part of Unacademy group. चलिए स्टार्ट करते हैं आज के लाइव टेस्ट को। देखिए दोस्तों, आज के लाइव टेस्ट में हम देखने वाले हैं Science यानी कि विज्ञान के टॉप 50 MCQs जो कि एग्जाम्स में बार बार पूछे जाते हैं। तो आप इस टेस्ट की वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक देखिए और इन 50 प्लस क्वेश्चन में से आप कितने सही कर पाते हैं अपना स्कोर इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। दोस्तों, अगर आपने कल के टेस्ट की वीडियो को नहीं देखी है तो आप उसको भी देख सकते हैं, यहाँ पे आपको उस वीडियो का लिंक मिल जाएगा। और कल की टेस्ट की वीडियो से एक क्वेश्चन मैं पूछता हूँ आपसे, जिसका आंसर आप सभी को नीचे कमेंट बॉक्स में बताना होगा। तो क्वेश्चन है, भारत की सबसे लंबी सुरंग कौन सी है? तो उसका नाम आप नीचे कमेंट बॉक्स में बताएंगे गाइस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के टेस्ट की वीडियो को। और प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, देखिए क्वेश्चन हिंदी में भी है और इंग्लिश में भी है, तो आपसे रिक्वेस्ट है कि एक बार सभी स्टूडेंट वीडियो को शेयर कर दीजिए अपने सभी फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप में। प्लीज़ एक छोटी सी रिक्वेस्ट है जिसको आप कर सकते हो, तो जल्दी से फटाफट एक बार शेयर कर दीजिए, ठीक है गाइस। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे पहला क्वेश्चन है, किसके कारण आकाश नीला दिखाई पड़ता है? तो ये क्वेश्चन बहुत ही आसान है और बहुत बार ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है। देखिए दोस्तों, इसका सही आंसर रहेगा प्रकिरण के कारण, यानी कि option C is the right answer. Scattering of light के कारण, तो ऑप्शन सी इसका सही आंसर रहेगा गाइस। ठीक है, तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 है, वायु शक्ति यानी कि विंड पावर में ऊर्जा कौन सा रूप विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होता है? जो विंड पावर होती है दोस्तों, उसका कौन सा रूप विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित होता है? तो ये क्वेश्चन भी बहुत बार आता है। बिल्कुल सही दोस्तों, स्पीड एनर्जी यानी कि आपकी गति ऊर्जा इसका सही आंसर रहेगा। I hope कि आप इसको समझ गए होंगे। ठीक है, चलिए क्वेश्चन नंबर 3 है, घरेलू विद्युत उपकरणों में प्रयुक्त सुरक्षा तार उस धातु से बनी होती है जिसका क्या होता है दोस्तों, गलनांक यानी कि प्रतिरोध क्या होता है, कम होता है, गलनांक कम होता है, क्या होता है? आपको ऑप्शन बताना है, राइट कौन सा रहेगा। बिल्कुल दोस्तों, जिसका गलनांक कम होता है, ठीक है, तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा, यानी कि low melting point. I hope कि आपको ये क्वेश्चन भी समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, एक तालाब के किनारे एक मछुआरा मछली को मारने की कोशिश करता है, उसे निशाना कैसे लगाना चाहिए? तो आंसर बताइए जल्दी से। बिल्कुल दोस्तों, जहां मछली दिखाई दे उससे नीचे। देखिए पानी में सारी चीज़ें उठी हुई दिखाई देती हैं, तो इसलिए जहाँ पे मछली दिखेगी उससे नीचे निशाना लगेगा, तब जाके वो मछली पे लगेगा। तो इसका सही आंसर रहेगा जहाँ मछली दिखे उससे नीचे, यानी कि option C is the right answer. ठीक है गाइस, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, परमाणु बम का सिद्धांत आधारित है। तो परमाणु बम का सिद्धांत किस पे आधारित है? बिल्कुल नाभिकीय विखंडन पर, यानी कि ऑप्शन इसका सही आंसर रहेगा दोस्तों बी। देखिए अगर आपको टेस्ट पसंद आएगा इस तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है एक बार शेयर कर दीजिए जितने भी आपके पास ग्रुप है। अगर आप शेयर कर देंगे तो कुछ नए स्टूडेंट हमारे साथ में ज्वाइन कर लेंगे, और जो नए स्टूडेंट आ रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आगे की वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आपके पास पहुंचते रहे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, निम्नलिखित में से कौन सा ऊष्मा सर्वोत्तम चालक है? कौन सा ऊष्मा का सर्वोत्तम चालक है? तो इसका सही आंसर रहेगा दोस्तों बिल्कुल, तो यहाँ पे रहेगा आपका, अगर इन चारों ऑप्शन में देखा जाए तो मरकरी इसका सही आंसर रहेगा। ठीक है, तो आप इसका ऑप्शन बी राइट आंसर लगाएंगे, यानी कि पारा। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, फाउंटेन पेन के आविष्कारक कौन थे, ये आपको बताना है। Who was the inventor of the fountain pen? बिल्कुल सही दोस्तों, वाटरमैन, यानी कि option A is the right answer. ठीक है, चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी सदिश राशि है? देखिए इस टेस्ट से आपकी बहुत सारी चीज़ें पता चलेगी कि आपका जो Science की तैयारी है वो कैसी है, कितने आप स्कोर कर पाते हैं। तो टेस्ट को अभी देखते रहिएगा, ठीक है, ज़बरदस्त तरीके से पूरा टेस्ट लगाइए और उसके बाद अपना स्कोर देखिए कितना आपने स्कोर किया। इसका सही आंसर क्या रहेगा? बिल्कुल डिस्प्लेसमेंट, यानी कि विस्थापन, ऑप्शन इसका सही रहेगा दोस्तों ऑप्शन सी। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, सूर्य उदय और सूर्य अस्त के समय आसमान में लाल रंग किसके कारण होता है? दोस्तों इसका सही आंसर क्या रहने वाला है? बिल्कुल इसका सही आंसर रहेगा परकिरण के कारण, यानी कि स्कैटरिंग ऑफ लाइट के कारण। तो सही आंसर ऑप्शन दोस्तों सी रहेगा। ठीक है प्यारे दोस्तों, चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, एक श्वेत और चिकनी सतह कैसी होती है? <clears throat> एक श्वेत और चिकनी सतह कैसी होती है? बिल्कुल ताप की खराब अवशोषक तथा अच्छी परावर्तक। तो इसका सही आंसर क्या रहेगा? ऑप्शन ताप की खराब अवशोषक तथा अच्छी परावर्तक, यानी कि option C is the right answer. ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, एक रेलगाड़ी जैसे ही चलना आरंभ करती है उसमें बैठे हुए यात्री का सिर पीछे की ओर झुक जाता है, इसका कारण है, इसका कारण क्या है ये आपको बताना है। बिल्कुल स्थिर स्थिरता का जड़त्व जो नियम है आपका, ठीक है, तो इसका सही आंसर आपका ऑप्शन ए हो जाएगा गाइस। समझ गए प्यारे दोस्तों। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाइए। <coughs> सॉरी, नेक्स्ट है, प्रकाश के विद्युत चुंबकीय स्वरूप की खोज किसने की थी? प्रकाश के विद्युत चुंबकीय स्वरूप की खोज किसने की थी? इसका सही आंसर रहेगा मैक्सवेल, यानी कि option C is the right answer. ठीक है प्यारे दोस्तों, चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आता है, टेलीविजन का आविष्कार किसने किया? तो ये भी कई बार आता है भाई, बिल्कुल बेयर्ड इसका सही आंसर रहेगा, यानी कि option C is the right answer. <clears throat> Sorry, next है, अत्यधिक शीत ऋतु में पहाड़ों पर पानी की पाइपलाइन फट जाती है, इसका कारण है। ये क्वेश्चन कई बार मैं करा चुका हूँ। बिल्कुल इसका सही आंसर रहेगा पाइप में पानी जमने पर फैल जाता है। तो सही आंसर क्या रहेगा? Option C. ठीक है, चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन आ रहा है, किसी तत्व की परमाणु संख्या होती है। तो किसी तत्व की परमाणु संख्या क्या होती है दोस्तों? बिल्कुल नाभिक प्रोटॉन रहेगा, ठीक है, प्रोटीन नहीं रहेगा, नाभिक प्रोटॉन। तो इसका सही आंसर रहेगा ऑप्शन बी, नाभिक प्रोटॉन। तो इसको सही कर लीजिएगा, प्रोटीन नहीं है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है 16, पेनिसिलिन के आविष्कारक कौन थे? देखिए पेनिसिलिन के आविष्कारक कौन थे? बिल्कुल अलेक्जेंडर फ्लेमिंग इसका सही आंसर रहेगा गाइस, यानी कि option B is the right answer. Next हमारा क्वेश्चन है, गर्मी के दिनों के दौरान मिट्टी के बर्तन में रखा पानी ठंडा हो जाता है, निम्नलिखित प्रक्रिया के कारण। किस प्रक्रिया के कारण होता है दोस्तों? बिल्कुल देखिए इसका सही आंसर रहेगा वाष्पीकरण। ठीक है, वाष्पीकरण के कारण हो जाता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने की युक्ति है। बिल्कुल इलेक्ट्रिक मोटर इसका सही आंसर रहेगा, यानी कि विद्युत motor is the right answer. तो ये भी आपको पता होगा। देखिए क्वेश्चंस बहुत सारे मैं इसलिए लेके आया हूँ, ये करा चुका हूँ मैं, बट रिवीजन आपका हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किसने लेज़र का आविष्कार किया? बिल्कुल थियोडोर मेमेन ने किया है। तो इसका सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा, थियोडोर मेनेन। ठीक है भाई। ध्वनि, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, ध्वनि का पिच किस पर निर्भर करता है?
देखिए ध्वनि का पिच किस पर निर्भर करता है दोस्तों? बिल्कुल सही है, आवृत्ति पर। ठीक है, तो option A is the right answer. Next हमारा क्वेश्चन है, वाहनों के अग्रदीपों में किस प्रकार के दर्पण का प्रयोग होता है? वेरी गुड दोस्तों, परवलयीय दर्पण इसका सही आंसर रहेगा, यानी कि option D is the right answer, परवलयीय दर्पण। ठीक है, चलिए, यदि किसी प्रतिरोध तार को लंबा किया जाए तो उसका प्रतिरोध क्या होगा? बढ़ता है, घटता है, क्या होगा, ये आपको बताना है। तो इसका सही आंसर रहेगा बढ़ता है। ठीक है, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर रहेगा गाइस। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 23 है, एनीमोमीटर से निम्नलिखित में से किसका मापन किया जाता है? देखिए पवन वेग का मापन किया जाता है, तो सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा, पवन वेग। चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सबसे कम तरंग दैर्ध्य वाला प्रकाश होता है, which is the lowest wavelength light. तो इसका सही आंसर रहेगा बिल्कुल बैंगनी। अच्छा, सबसे कम, भाई गलती से यहाँ पे ऑप्शंस जो हैं वो अलग डाल दिए, तो इसका जो रहेगा बैंगनी इसका सही आंसर रहेगा। तो आप ऑप्शन मत देखिए, आंसर याद कर लीजिए। ठीक है, तो ये आप इन सभी को हटा दीजिए, आंसर क्या होगा? बैंगनी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, पराश्रव्य तरंगे वे ध्वनि तरंगे हैं जिनकी आवृत्ति कितनी होती है? बिल्कुल दोस्तों, जिनकी आवृत्ति होती है मोर देन 20,000 हर्ट्ज से ज़्यादा होती है। ठीक है, तो ये भी गलत लिखा है भाई, टाइपिंग मिस्टेक बहुत ज़्यादा हो रही है। 20,000 हर्ट्ज से ज़्यादा होती है, तो सही आंसर ऑप्शन सी रहेगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, वायुमंडलीय दाब को मापने में यंत्र का उपयोग किया जाता है, किस यंत्र का उपयोग किया जाता है? Very good, barometer is the right answer, barometer. ठीक है गाइस, चलिए नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस मनाया जाता है, तो ये तो सभी को पता होना चाहिए, 28 फरवरी को तो आपका विज्ञान दिवस मनाया जाता है। फोटोन किसकी मूलभूत यूनिट है? देखिए भाई, अगर आपको ये टेस्ट अच्छा लग रहा है, क्योंकि टेस्ट तो आपका अच्छा ही है, तो प्लीज़ एक बार शेयर कर दीजिए आप। ठीक है, तो इसका सही आंसर रहेगा प्रकाश की, यानी कि लाइट की है ये यूनिट, तो option A is the right answer.
नेक्स्ट है, चाल का विद्युत प्रतिरोध किससे स्वतंत्र होता है? चाल का विद्युत प्रतिरोध किससे स्वतंत्र होता है? तो सही आंसर आएगा दोस्तों दाब, यानी कि प्रेशर से, ठीक है ना। तो ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों, कुछ एनिमल किंगडम से क्वेश्चंस देख लेते हैं, ठीक है। तो हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, पृथ्वी पर विशालतम जीव पक्षी कौन सा है? तो ये सभी को पता होना चाहिए, शुतुरमुर्ग इसका सही आंसर रहेगा, यानी कि option B is the right answer. और सबसे छोटा पक्षी निम्नलिखित में से कौन सा है? तो ये भी आपको पता होना चाहिए। ये आपका रहेगा हुमिंग बर्ड रहेगा, या फिर आप इसको बोल सकते हैं गुंजन या बजिंग बर्ड, ठीक है। तो option C is the right answer. Next हमारा क्वेश्चन है, वह एकमात्र पक्षी कौन सा है जो पीछे की ओर उड़ता है? तो वह भी आपका हुमिंग बर्ड रहेगा, ठीक है, गुंजन पक्षी रहेगा। तो ये भी आप ऑप्शन डी लगा सकते हैं, ठीक है गाइस। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, सामान्यतः जीव अपना स्थान बदल सकते हैं, किंतु निम्न में से कौन सा जीव स्थान नहीं बदल सकता है? तो दोस्तों इसका सही आंसर रहेगा स्पंज, यानी कि option D is the right answer. Next हमारा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक प्रकार की मछली नहीं है? इस क्वेश्चन का आंसर मैं कई बार बता चुका हूँ, फिर भी उसके बाद भी बहुत सारे स्टूडेंट गलत करते हैं। देखिए ये गलत लिखा है भाई यहाँ पे, सी हॉर्स जो है आपका असमीन जो यानी कि सी हॉर्स जिसको हम बोलते हैं, वह एक प्रकार की क्या है, मछली नहीं है, सॉरी एक प्रकार की मछली है, ठीक है। तो सी हॉर्स क्या है, निम्नलिखित में कौन सी एक प्रकार की मछली है पूछा जा रहा है, तो sea horse is the right answer. बाकी जो स्टार फिश होती है मछली नहीं होती है, बहुत सारे स्टूडेंट कंफ्यूज रहते हैं इसमें, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं। निंद्रा रोग पैदा करता है, तो निंद्रा रोग देखिए आपका बिल्कुल ट्रिपेनोसोम गैबियन इसका सही आंसर रहेगा, यानी कि option B is the right answer. Next है, सिलेंट्रा संघ को अन्य किस नाम से जाना जाता है? निडोरिया इसका सही आंसर रहेगा। तो सिलेंट्रा संघ को अन्य किस नाम से जाना जाता है? निडोरिया यानी कि निडेरिया, सॉरी। तो option C is the right answer. Next हमारा है, निम्न में से किसमें रक्त नहीं होता है किंतु श्वसन करता है?
इसका सही आंसर रहेगा हाइड्रा। ठीक है, तो option C is the right answer. देखिए कमेंट में जरूर बता के दीजिएगा कितने क्वेश्चन आपने सही किए। नेक्स्ट हमारा है फेरिटीमा पेस्थुमा निम्न में से किसका वैज्ञानिक नाम है? तो केचुए का यानी कि अर्थवॉर्म का जो है वैज्ञानिक नाम क्या है? फेरिटीमा पोस्थुमा वैज्ञानिक नाम है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है कीटों में कितनी जोड़ी टांगे होती हैं? कीटों में कितनी जोड़ी टांगे होती हैं? तो कीटों में कितनी जोड़ी, देखिए 6 पेयर्स होते हैं, यानी कि सॉरी 6 टांगे होते हैं, यानी कि 3 पेयर होते हैं। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है निंद्रा रोग फैलाती है। तो सीसी नामक एक मक्खी होती है, वो निंद्रा रोग फैलाती है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है शार्क मछली में कितनी हड्डियां होती हैं? देखिए शार्क मछली में कितनी हड्डियां होती है दोस्तों? बिल्कुल शार्क मछली में कोई भी हड्डी नहीं होती, यानी कि 0 हड्डी होती है। नेक्स्ट हमारा है उड़ने वाली छिपकली है। तो उड़ने वाली ड्रैको, ड्रैको इसका सही आंसर रहेगा। तो उड़ने वाली छिपकली आपकी कौन सी है? ड्रैको। ठीक है भाई। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है पावो क्रिस्टेटस किसका वैज्ञानिक नाम है? बिल्कुल मोर का। तो मोर को पावो क्रिस्टेटस कहा जाता है वैज्ञानिक नाम में, तो ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट है निम्नलिखित प्रजातियों में से कौन सी दांत वाली वेलों में विशालतम है? बिल्कुल स्पर्म व्हेल जो है आपका ये इसका सही आंसर रहेगा। नेक्स्ट है निम्नलिखित में से कौन अंडा देता है सीधे बच्चे नहीं देता? तो इसका सही आंसर रहेगा एकिडिना। ठीक है, तो सही आंसर ऑप्शन ए रहेगा। उड़ने वाली स्तनपायी है, तो उड़ने वाली स्तनपायी दोस्तों चमगादड़ यानी कि बैट्स हो जाएगा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। तो नेक्स्ट हमारा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक कपि नहीं है? तो इसका सही आंसर रहेगा लंगूर। ठीक है, लंगूर क्या है? काइंड ऑफ बंदर है, यानी कि बंदर की प्रजाति है। और नेक्स्ट हमारा है मानव सद्य लघुत्तम कपि है। Human is the similar shortest copy of. बिल्कुल सही दोस्तों, इसका सही आंसर रहेगा गिबन। ठीक है, तो option A is the right answer. Next हमारा है मलेरिया परजीवी तथा अमीबा को किस श्रेणी में रखा जाता है?
तो सही आंसर क्या रहने वाला है? बिल्कुल प्रोटोजोआ की श्रेणी में रखा जाता है, तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर रहने वाला है। तालाबों और कुओं में निम्नलिखित में से किस एक को छोड़ने से मच्छरों के नियंत्रण में मदद मिलती है? गैबूसिया को छोड़ने से, तो इसका सही आंसर ऑप्शन बी रहेगा इस। नेक्स्ट है, ग्रीन प्रोटोजोआ के नाम से जाना जाता है। बिल्कुल युगलिन इसका सही आंसर रहेगा, तो ग्रीन प्रोटोजोआ के नाम से युगलिन को जाना जाता है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा है कोरल रीफ यानी कि प्रवाल भित्ति का निर्माण किसके द्वारा होता है? सिलेंटा इसका सही आंसर रहेगा, यानी कि option B is the right answer. Jellyfish के नाम से जाना जाता है, तो देखिए जेलीफिश के नाम से जाना जाता है दोस्तों, बिल्कुल सही, बिल्कुल ओरेलिया। हाँ मैं यही देख रहा था, कुछ स्टूडेंट कुछ अलग भी कर रहे हैं आंसर। चलिए दोस्तों आज के इस टेस्ट की वीडियो को यहीं तक रखते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप इसको लाइक कर सकते हैं, अपने सभी दोस्तों के साथ में शेयर कर सकते हैं फेसबुक और व्हाट्सएप ग्रुप में। अगर आप चाहते हैं इसी तरीके की वीडियोस आप तक पहुंचती रहे डेली, तो आप topic study को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आप चाहते हैं कि आपको प्लस पे पूरा कोर्स मिल जाए तो वहाँ पे आप Unacademy पे जाके प्लस सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। उसमें आप क्या करना है, सौरभ 11 कोड का यूज़ करना है, SAURABH11, तो आप Unacademy प्लस पे जाके सौरभ 11 कोड का यूज़ करके सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। ठीक है इस फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपका दिन शुभ हो।